30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे ने Mahatma Gandhi को गोली मारी थी, जिसके नतीजे में राष्ट्रपिता इंतकाल कर गए थे। नाथूराम गोडसे ने इस काम उस वक्त अंजाम दिया था जब 30 जनवरी 1948 को शाम 5 बजे बाबू प्रार्थना सभा के लिए निकले थे। दरअसल राष्ट्रपिता Mahatma Gandhi दिल्ली के बिरला भवन में शांति सभा के लिए गए थे, तभी उनके कातिल ने उनके पैर छुए और उनके सीने में तीन गोलियां उतार दी थी। नाथूराम गोडसे ने जिसे पिस्टल से बापू का कत्ल किया था, वह उसने पाँच सौ रुपए में जगदीश गोयल नाम के व्यक्ति से खरीदी थी और ये 9 एम एम बरेटा पिस्टल थी। नाथूराम ने इस पिस्टल को ग्वालियर से खरीदा था। गोडसे ने जिस पिस्टल से बापू के सीने छलनी किया था वह एक इटालियन पिस्टल थी। 1942 में सेकेंड वर्ल्ड वार के दौरान ग्वालियर की एक सैनिक टुकड़ी के commander lieutenant general V B Joshi की कमान में ओबिसिनिया में मोर्चे पर तैनात की गई थी। जंग के दौरान मुसोलिनी की सेना के एक दस्ते ने इस टुकड़ी के सामने हथियारों समेत समर्पण कर दिया था। इन्हीं हथियारों में इटालियन दस्ते के अफसर का उन्नीस सौ चौंतीस में बनी नौ एम बरेटा पिस्टल भी थी। इस पिस्टल को खुद लेफ्टिनेंट जनरल जोशी ने रख लिया था, जिसे बाद जगदीश गोयल ने लेफ्टिनेंट जनरल जोशी के वारिसों से खरीद लिया था। Gandhi जी की हत्या करने में गोडसे की मदद डॉक्टर परचुरे और उनके परिचित गंगाधर दंडवत ने की थी। डॉक्टर परचुरे के परिचित गंगाधर दंडवते ने नाथूराम गोडसे के लिए जगदीश गोयल से पाँच सौ रुपए में पिस्टल खरीदी थी। पिस्टल खरीदने के करीब दस दिन ग्वालियर में रहकर ही गोडसे और उसके सहयोगियों के कत्ल की तैयारी की और ग्वालियर में स्वर्ण रेखा नदी के किनारे बंदूक चलाने की ट्रेनिंग ली। जब नाथूराम गोडसे ने बंदूक चलाने का प्रशिक्षण ले लिया तो उसके बाद 29 जनवरी की सुबह नाथूराम गोडसे ग्वालियर रेलवे स्टेशन से ट्रेन पकड़कर दिल्ली के लिए रवाना हो गए। 30 जनवरी की शाम होते ही नाथूराम गोडसे दिल्ली के बिरला भवन पहुंचे और राष्ट्रपिता Mahatma Gandhi के सीने में तीन गोलियां दाग दी। गोली की इस गूंज से पूरे देश में सन्नाटा छा गया, चारों ओर अफरा तफरी मच गई, पूरा देश आंसुओं में डूब गया, जबकि वहीं भारत के कुछ इलाकों में Gandhi के कत्ल पर मिठाइयां बांटी गई। Mahatma Gandhi अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय में शोधरत नरेश गौतम कहते हैं कि गोडसे शुरू में Mahatma Gandhi का पक्का अनुयायी था। Gandhi जी ने जब सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया था तो उसने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। बाद में उसके दिमाग में यह बात बैठ गई कि Gandhi जी ने अपनी आमरण अनशन नीति से हिंदू हितों की अनदेखी की और इसके बाद से वह Gandhi जी के खिलाफ हो गए। Gandhi जी की हत्या के पीछे कई सारी बातें कही जाती है। न्यायालय में चली कार्रवाई में भी बार बार हत्या के कारणों का जिक्र किया गया, लेकिन हत्या के पीछे असल वजह क्या थी, कहीं किसी राजनीतिक पार्टी के इशारे पर तो ऐसा नहीं हुआ। ऐसे कई सवाल अनुत्तरित रह गए हैं। कहा तो ये भी जाता है कि नाथूराम ने कई बार पहले भी Gandhi जी की हत्या की कोशिश की थी, लेकिन कामयाब नहीं हुए। 30 जनवरी को आखिरकार वे अपने नापाक मकसद में कामयाब हो गए। ये थी कहानी Mahatma Gandhi जी के असैसिनेशन की। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर करें।